नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे चैनल पे। दोस्तों, आज बैंकिंग सेक्टर का एक breaking news के बारे में चर्चा की जाएगी। वो न्यूज़ क्या है उसके बारे में आज डिटेल डिस्कशन की जाएगी। उसके उसके जो होने न्यूज़ के जो फ्लैश होने के बाद जो चीज़ें मार्केट में दिखी और उसका आगे इफेक्ट क्या क्या पड़ेगा उसके बारे में डिस्कस किया जाएगा। दोस्तों, न्यूज़ है HDFC लिमिटेड जो हाउसिंग फाइनेंस सेक्टर की जो लीडिंग कंपनी है भारत की, और HDFC bank जो लीडिंग बैंक है भारत का, भारत के सबसे बड़ा जो प्राइवेट सेक्टर का बैंक, प्राइवेट सेक्टर क्या कहें, टोटल सेक्टर में सबसे बड़ा बैंक है HDFC. दोनों के आपस में मर्ज होने का जो न्यूज़ आया वो मार्केट में काफ़ी ज़्यादा इसका सकारात्मक प्रभाव देखने को मिला। और सकारात्मक प्रभाव इतना देखने को मिला कि दो, दोनों कंपनी के शेयर भी अच्छी खासी उसमें तेज़ी देखने को मिली, लगभग डेढ़ परसेंट के लगभग, यानी HDFC bank में one point four three percent के लगभग और HDFC लिमिटेड में one point six five percent के लगभग इसकी तेज़ी देखने को मिली। और HDFC जो HDFC लिमिटेड के जो चेयरमैन है उनके द्वारा प्रेस कॉन्फ्रेंस करके दीपक पारेख जी के द्वारा ये चीज़ों को बताया गया और इसमें क्या क्या चीज़ें इसमें आगे मर्ज होने के बाद मर्ज कब से होगा, इसके क्या क्या चीज़ें इसके इफेक्ट देखने को मिलेगा फ्यूचर में, उसके बारे में थोड़ा डिस्कस करते हैं। तो सबसे पहले इसका इफेक्टिव डेट रहेगा दोस्तों जुलाई फर्स्ट से इफेक्टिव रहेगा, मतलब ये जो मर्ज की जो प्रोसीजर हो जाएगा जुलाई फर्स्ट से दोनों चीज़ आपस में मर्ज हो जाएंगी और HDFC लिमिटेड का विलय हो जाएगा HDFC bank में। तो जुलाई फर्स्ट से चीज़ें देखने को मिलेंगी। दूसरा पॉइंट ये है कि द बोर्ड ऑफ द दोनों जो कंपनी है उनके बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की मीटिंग होगी तीस तारीख को। किस कब होगी? पोस्ट मार्केट आवर्स, मतलब मार्केट क्लोज होने के बाद ही उनके दो बोर्ड्स ऑफ डायरेक्टर के दोनों कंपनी की मीटिंग होगी। उसमें इन चीज़ों को, बहुत सारी चीज़ों को क्लियर किया जाएगा और अप्रूव होगा मर्जर कैसे करना है, कैसे चीज़ों को रखना है, वो चीज़ें आपस में अप्रूव की जाएगी आपस में बात करके। इसका जो HDFC लिमिटेड का जो शेयर है स्टॉक मार्केट में लिस्ट का, इसकी लिस्टेड कंपनी है और निफ्टी फिफ्टी का पार्ट है, तो जो इफेक्टिव होगा, मतलब डी लिस्टिंग का जो इफेक्टिव होगा, इफेक्टिव डेट रहेगा वो जुलाई थर्टीन रहेगा। उसके बाद से जो जुलाई थर्टीन मतलब उस दिन के पहले ही या उस दिन तक डी लिस्ट हो जाएगी कंपनी। इसके जो स्टॉक शेयर लिस्टेड थे HDFC लिमिटेड के स्टॉक मार्केट में, वो चीज़ें डी लिस्ट हो जाएंगी। उस वंस इसके बाद जो सबसे बड़ा इसका चीज़, सबसे बड़ी इसके पॉइंट्स ये रहेंगे कि दोनों जो बैंक, दोनों जो कंपनी आपस में जब मर्ज जाएगी, HDFC लिमिटेड का जब विलय HDFC bank में हो जाएगा तो इसका हंड्रेड परसेंट जो शेयर होगा public share, public share holder के पास रहेगा, hundred percent own by public share holder. और उसमें भी जो hundred percent public share holder रहेंगे उसमें forty one percent share holder किसके रहेंगे, HDFC लिमिटेड वाले जो शेयर होल्डर वो रहेंगे, यानी लगभग फिफ्टी नाइन परसेंट के लगभग, फिफ्टी नाइन परसेंट के लगभग लगभग HDFC लिमिटेड के जो शेयर होल्डर है उनके पास रहेगा और लगभग forty one percent, sorry HDFC limited के पास फोर्टी वन परसेंट रहेगा और HDFC जो बैंक है उनके जो शेयर होल्डर उनके पास रहेगा फिफ्टी नाइन परसेंट।
तो ये चीज़ हो गया और इसके बाद से as per the merge terms HDFC share holder will get forty two shares मतलब अगर हमारे पास HDFC लिमिटेड के अगर पच्चीस शेयर हैं तो मर्ज होने के बाद हमको कितने मिल जाएंगे, वो आदमी पर्सन को कितने मिलेंगे, HDFC bank के फोर्टी टू शेयर्स मिलेंगे। ये चीज़ें काफ़ी अच्छे से क्लियर की गई हैं, जिसमें कोई दो राय नहीं है। उसके बाद से HDFC bank will become fifth पहले क्या था इसमें HDFC जो बैंक थी मार्केट कैपिटलाइजेशन कैपिटलाइजेशन के अनुसार ये चीज़ HDFC bank world की ग्यारहवें नंबर की बैंक थी। लेकिन अभी जो दोनों चीज़ें मर्ज हो जाएंगी जुलाई थर्ड जुलाई फर्स्ट से दोनों कंपनियां जब मर्ज हो जाएंगी HDFC limited और HDFC bank merge होने के बाद ये fifth most valuable bank in the in the world after the merger of HDFC bank and HDFC limited. मतलब दोनों कंपनी आपस में मर्ज होने के बाद ये विश्व की फिफ्थ मोस्ट वैल्यूएबल बैंक बन जाएंगे। मतलब इनका टॉप फाइव में इनकी गिनती होने लगी HDFC bank की। ये दोनों जो कंपनियां हैं दोनों अपने अपने सेक्टर की भारत में लीडिंग कंपनियां हैं। HDFC जो बैंक है भारत में लीड करती है बैंकिंग सेक्टर में और फाइनेंस सेक्टर में लीड करती है HDFC limited. Housing finance में लीडिंग कंपनी है, सबसे बड़ी कंपनी है मार्केट कैपिटलाइजेशन के अनुसार, और HDFC bank सबसे बड़ी लीडिंग कंपनी है सभी तरह के बैंकों में, प्राइवेट और सरकारी दोनों तरह के बैंकों में मिला के सबसे बड़ी कंपनी है जो बैंकिंग सेक्टर को लीड करती है। ये जो इसका दोनों मर्ज होने के बाद ये इसका जो कंबाइंड एसेट बेस वैल्यू हो जाएगी लगभग एटीन एटीन लाख करोड़ की हो जाएगी। ये काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है। इसके साथ साथ सी एफ ओ जो HDFC limited के जो सी एफ ओ है मिस्टर के की मिस्त्री जो है, उनके द्वारा भी एक सूचना दी गई कि जो भी एम्प्लाई HDFC limited में काम करते हैं उनको जो उन पे ज़्यादा कुछ ही इसका इफेक्ट नहीं देखा जाएगा। HDFC limited के एम्प्लाई पे इसका इफेक्ट पड़ेगा ही नहीं, क्योंकि सिक्सटी से नीचे वाले जितने भी एम्प्लाई हैं उनको कैरी फॉरवर्ड कैरी फॉरवर्ड मतलब अपनी ड्यूटी करते रहेंगे, मतलब आगे अपनी जो ड्यूटी है वो करते रहेंगे, उनके साथ अपनी सेवाएं देते रहेंगे HDFC bank के साथ, और उनमें सैलरी में भी उनके ज़्यादा कटौती वगैरह कुछ नहीं की जाएगी। तो ये दोनों आज के पूरे मार्केट में आज चीज़ें न्यूज़ में फ्लैश करती रही। बैंकिंग सेक्टर रिलेटेड काफ़ी बड़ी न्यूज़ है, क्योंकि दोनों लीडिंग कंपनियां भारत की और दोनों अगर मर्ज हो जाती हैं तो एक तरह से काफ़ी ज़्यादा इसका सकारात्मक प्रभाव आने वाला देखे समय में देखने को मिलेगा, और आने वाले समय में इसका क्या प्रभाव रहेगा एक्चुअल में वो भी हम आगे जानेंगे। तो दोस्तों आज की वीडियो में फ़िलहाल इतना ही। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं, और अच्छा लगा हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब, शेयर और लाइक ज़रूर करें। जय हिंद।